अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? बढ़िया। Okay, I welcome you all to my channel SHAHID SIR'S EDUCATION POINT। देखिए, आज मैंने लेक्चर अपलोड क्यों किया और किस सब्जेक्ट के लिए आपके लिए सरप्राइज है, तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ early childhood care and education, right. बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे थे पर्सनली भी और यूट्यूब पे भी बहुत सारे कमेंट्स आए, सर हमारे लिए प्लीज़ एंड प्लीज़ ECCE के दो तीन लेक्चर्स, बेसिक लेक्चर्स आप हमें, आ, अपलोड कीजिए। तो आज हम आपके लेकर लाए हैं, आ, early childhood care and education, जो आपका स्किल पेपर है। ओके बेटा, मुझे उम्मीद है कि आप बहुत खुश होंगे जब आप इस लेक्चर को आप सुनोगे, और इंशाल्लाह मुझे आपसे वा-, मैं आपसे वादा करता हूं कि लगभग लगभग चार पांच वीडियोस मैं अपलोड करूंगा ECCE के रिलेटेड, और वो पांच वीडियोस जो एक्चुअली आपके, अ, सिलेबस में खाली दो यूनिट्स है। One is you have to understand the basic meaning of early childhood care and education, इसके aims, objectives, need and importance और मेथड्स, कौन कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिससे हम अपने बच्चे को समझ सकते हैं। And after that Uh, we have some development, यानी बच्चे की जो डेवलपमेंट है किस तरह होती है, कौन कौन सी चेंजेस एक्चुअली, uh, बच्चे में आती है जब वो बहुत सारे स्टेजेस को क्रॉस करता है। तो बहुत ही ईजी है, अच्छी तरह से आपको समझ आएगा। It is purely psychological, it is only and solely related with the psychology, uh, child psychology, तो you don't have to worry about that. तो मैं दो तीन लेक्चर्स जब आपको बताऊंगा, आपको अपलोड करने के बाद जब आप उनको देखोगे तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा, and it is very very interesting subject, right. तो चलते हैं बेटा, आज हम आपको बताने जा रहे हैं, थोड़ा इंट्रोडक्शन पार्ट हम आज करेंगे, थोड़ा, अ, पाँच छः मिनट का वीडियो होगा, सो दैट आपको एक क्यूरियोसिटी बढ़ जाएगी कि भाई ये जो सब्जेक्ट है कितना प्यारा सब्जेक्ट है, और आपको बहुत मज़ा आएगा जब आप इस चीज़ को पढ़ते हो, ठीक है। तो because, uh, wholly and solely you have to deal with the child, and whenever we see, whenever we say a child, so it's a smile itself, right. तो बच्चे के बारे में पढ़ना, बच्चे के मतलब there must be you, you must have curiosity related with this things के हाउ, um, बच्चे में कौन-कौन सी चेंजेस आती है, ये कैसे डेवलप हो जाता है, और कौन-कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो बच्चे में आपको देखने को मिलती है। तो you must know it as as a student, as a teacher, as a parent. तो ये चीज़ें हमें मतलब बहुत ज़रूरी है समझना, क्योंकि जितना हम बच्चे को समझेंगे उतना ज़्यादा हम इसको एजुकेट कर सकेंगे। देखिए बेटा, पहले हम इंट्रोड्यूस करेंगे why early childhood care and education. तो सबसे पहली बात ECCE, पहले इसको समझते हैं। E here stands for early child care and education. देखिए बेटा कितनी चीजें इसमें छुपी है। One is early, yes my dear, एक एक करके हम आपको समझाएंगे। केयर, दिस केयर जो है ना यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है चाइल्डहुड एजुकेशन। अब इसमें दो चीजें हैं, early child number is care, number is education.
सबसे इससे पहले आ, कि मैं इसकी मीनिंग आपको बताऊं, हालांकि मीनिंग मैंने बोर्ड पे लिखी हुई है, इसको आराम से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात हम इसको एलाबरेट करेंगे, ईसी को, ईसी को एलाबरेट करने की कोशिश करेंगे। Early child, who is early child, who is early child, there is a confusion. तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, एमसीक्यूज आते हैं, वहां पे कंफ्यूजन होता है कि अगर हम यूनेस्को की, यूनेस्को एक ऑर्गेनाइजेशन है, यूनेस्को, यूनेस्को, ठीक है बेटा, तो उन्होंने इसकी एज फिक्स कर दी है, early childhood care and education की एज फिक्स कर दी है। तो वो किसको ट्रीट करते हैं अर्ली चाइल्ड को? वो ट्रीट करते हैं जीरो से लेकर सिक्स इयर्स तक। This is very very important. तो who is here early child, who is here early child? बेटा आराम से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए सबसे पहली बात, जब हम एक इंसान की स्टेजेस की बात करते हैं, when we say, uh, every child, every person, you, me and everyone, we have to pass through different stages. पहला स्टेज जो हमारा होता है ना, that is prenatal stage, that is inside the womb of the mother. It's for nine months, right? तो this is called prenatal stage. Very good, prenatal stage, ये समझने की कोशिश करनी है बेटा आपको। तो सबसे पहला स्टेज एक इंसान का होता है mother's womb, and this is called as prenatal stage, and my dear it is for nine months, and this is very very important. UNESCO कहता है, इसको भी इंक्लूड करता है अर्ली चाइल्डहुड केयर में, क्योंकि मैंने अभी कहा zero, zero here indicates when a child is not born but it is developed inside the womb of the mother. Inside our mother's womb it gets developed. Zero period अगर हम कहेंगे, when you talk about the zero period, right? तो zero is also included in early. देखिए बहुत कंफ्यूजन है, अब बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन है अर्ली चाइल्डहुड की एज को लेकर। कोई बहुत कहता है तीन इयर्स एंड दो, no, it is it is it is from zero, it is from beginning. तो ये zero, sir, zero means nothing, zero means something here. It means when a child is inside the womb of the mother, a child is not born but it is developing inside the womb of the mother, that is also included you know in early childhood period, right? तो प्रीनेटल स्टेज में बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। Uh, we have to take care of the mother, we have to take care of the developing fetus that is developed inside the womb of the mother, we have to take care of the food that that she eats. Are you getting my point, my dear? This is this is this is very uh, this is actually very important, you know, this is very very important. Prenatal stage में हमें मदर का ज्यादा ख्याल रखना होता है, एंड आफ्टर that mother का ख्याल रखना है, तो that means we are taking care of the you know fetus that fetus that is actually developed in the mother's womb. So this is prenatal stage, very important stage, and one must be well educated.
ऐसा नहीं है कि बहुत सारे, अगर हम देखेंगे बहुत सारे जो हमारी माएँ हैं, हमारी बहनें हैं, उनके साथ ज़्यादती होती है तो उनको ज़्यादा केयर नहीं मिलता। केयर यहाँ पर मतलब क्या है? केयर मीन्स एजुकेशन। तो when you are educated you can take care, when you are illiterate, when you are you know, you know, you don't know anything, you cannot take care of the uh, mother and you are not taking care of the child. So when you take care of the mother, you are basically taking care of the child. Are you getting my point? Why? Because child is not born, but it is inside the womb of the mother. So we have to take care of the mother and we are actually taking care of the child. So this is education. So education means when you have the time, when you have the care, when you have the love and support. So this is how education is very important. Education, if you are, if you have education, you have a love. If you have education, you have time, you have care, so you have everything. But if you don't, then why? This is, see, see my dear, ये इसमें सब कुछ छुपा है। ये इतनी बड़ी डेफिनेशन है ना बेटा, early childhood care and education. तो यहां पे केयर और एजुकेशन को साथ में रखा गया, क्यों? क्योंकि एजुकेशन से ही बेटा आपको पता चलेगा कि केयर कितना इंपॉर्टेंट है। तो केयर जब आप करोगे तो आपको केयर करने के लिए आपके पास टाइम होना चाहिए। तो time is very important, care is very important. When you when you have both these things, you are well educated, and when you are well educated, you are actually educating your child, and that child who is, जो भी मतलब जना ही नहीं है, जो भी इस दुनिया में आया ही नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसको एजुकेट कर रहे हो, बिकॉज आप अपनी इस मां के लिए आप टाइम टाइम रखते हो, है ना बेटा? हाँ जी बेटा, आपको आपको सब समझ आ रहा है ना कि अर्ली चाइल्डहुड केयर का मतलब क्या है? ये आप खुद भी आराम से, मतलब अगर आप दो तीन मिनट सोचोगे कि बच्चा कितना इंपॉर्टेंट है, बच्चे को किस तरह एजुकेशन दी जाती है। एजुकेशन का मतलब ये नहीं कि आप उसको पढ़ाओ, नहीं यार, एजुकेशन का मतलब है आपके पास टाइम होना चाहिए, आप कितना लव अपने बच्चे के साथ करते हो, आप इतना कितना टाइम स्पेंड करना मतलब करोगे अपने बच्चे के साथ, ये भी तो एजुकेशन है। तो अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट जीरो से लेकर छह साल तक, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम अर्ली चाइल्डहुड की एज की बात करते हैं ना बेटा, please remember it is zero to six years. तो इसको मैं बाद में डिवाइड करूंगा, वो भी हम आपको सिखाएंगे। कहते हैं, रिसर्च कहती है कि 90% percent of the brain can get developed. तो देखो कितना इंपॉर्टेंट है। This is this is the fast fast growing age. तो बच्चे की जो छह साल है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन छह साल में बच्चे को कभी इग्नोर नहीं करना चाहिए। हाँ, एज ए पेरेंट अगर हम हम बात करेंगे, we we are educated but वल्लाह we are uneducated. बात बात पे हम बच्चे को मार रहे हैं। अगर वो मामूली सी गलती करता है तो हम उसको पीटते हैं, बहुत ही गलत कर रहे हैं, because we don't have education. बच्चा जो भी कर रहा है करने दो, लेकिन साथ साथ में इसको नजर रखो। आपके पास टाइम होना चाहिए, केयर होना चाहिए। बच्चा जो भी करेगा, वो खेलता है, मतलब गंदे चीजों के साथ खेलता है, लेट हिम, और लेट हर, इसको जो भी, जो भी इसको करना है ना उसको करने दो, लेकिन बेटा इसको मतलब विजिलेंट रखना है, इसको नजर रखना है कि किसी चीज से इसको नुकसान ना हो। जब वो कोई किसी चीज को छेड़ता है तो हम इसे करते हैं रिब्यूक, ये क्या कर रहे हो, don't do it, no, let him, let her. तो क्योंकि रिसर्च कहती है कि बच्चे का ब्रेन जो होता है ये डेवलप होता है, it's, it's a fast growing development होती है, and 90% of the brain get is developed in these very 6 years. आप अंदाजा लगाओ बेटा कितना इंपॉर्टेंट है अर्ली चाइल्डहुड की एजुकेशन, कितनी इंपॉर्टेंट है ये 6 साल बच्चे के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, because 90% of the brain get is developed and only 10% remains जो एडल्ट, एडोलसेंट तक डेवलप होता है। तो फास्टेस्ट ग्रोथ इन्हीं 6 साल में होता है। समझ आया बेटा? ओके, तो हम बात कर रहे थे, अब ये ईसीसी जो है ये चूंकि 6 साल का है तो इसको हमने डिवाइड किया। पहला क्या है? प्रीनेटल स्टेज, और बेटा दूसरा है, दूसरा है अगर हम लेंगे, अ, 0 to 3 years, very good, 0 to 3 years, and third one is बेटा 3 टू 6 इयर्स। तो याद रखना है जो early childhood care education concept है ना, एज को लेकर बहुत ही डिस्कशन किया जाता है कि actually it is the prenatal stage that is also included in ECCE. तो that is why most of the books they write 0 instead of 1. So here is 0. 0 means child is not born but it is developed inside the womb of the mother, and this is prenatal stage. तो prenatal stage में it is the mother important. When you treat mother as important, you are actually treating your child. When you are ignoring your mother, when you are ignoring the mother, you are actually ignoring the child. I hope it is clear to you. हम कहते हैं ना, जब हम अपनी माँ को द, जो the mother who is having a child inside the womb, uh, when she goes to the doctor, वो डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि भाई भारी चीज़ ना उठाए, अच्छा खाना खाए, मतलब, um, ये बैलेंस्ड डाइट आपका होना ज़रूरी है जो आपके बच्चे को भी तंदुरुस्त रखेगा और आपको भी तंदुरुस्त रखेगा। तो ये सारी बातें, uh, डॉक्टर क्यों कहता है? Doctor actually care for the patient. Are you getting my point? So that is why this word care is very, this is very important, my dear, very important. And it, it has a ats maz ज़्यादा importance छुपित। Yes, my dear, this is very important. Early, I hope बेटा आपको ये समझ आ गया। Early childhood का मतलब क्या है? बच्चे को किस तरह पढ़ाया जाए ताकि उसकी जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट है वो किस तरह हो जाए। देखिए बेटा, अब अर्ली चाइल्डहुड एज को लेकर अगर हम बात करेंगे तो कितने स्टेजेस मैंने बोले, सर से बोलो 3। One is the prenatal stage, sir it is for 9 months, and another is 0 to 3 years, and another is 3 to 6 years. तो कुल मिला के अगर हम बात करेंगे तो एज को लेकर हम बात करेंगे 0 to 6 years is the early childhood care education age.
अर्ली चाइल्डहुड यानी अर्ली चाइल्डहुड बच्चे को एजुकेट करो, किसके साथ? केयर के साथ। You educate the child but with a care, you educate a child but with a care. लेकिन किस बच्चे को? जो जीरो से लेकर छह साल तक बच्चा होगा, और उसी रिलेटेड जो भी एजुकेशन हम प्रोवाइड करेंगे, तो एक्चुअली ये गवर्नमेंट मेड प्रोग्राम है। गवर्नमेंट में अगर हम देखेंगे policy, national policy of education 1968 में भी इसका जिक्र है, 1986 में भी जिक्र है, जो हाल हाल में 2020 में एनपीई आई तो उसमें भी प्री प्राइमरी एजुकेशन को लेकर बढ़ा चढ़ा के बोला है कि इस एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करो। समझ आ गया बेटा? तो अब चलते हैं बेटा, अब ये डेफिनेशन क्या है, अब डेफिनेशन क्या है देखिए बेटा, देखिए अगर हम बच्चे को लेंगे, से for example I will take a child, तो जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं सबसे पहली बात बच्चे की फिजिकल ग्रोथ वेरी इंपॉर्टेंट, बच्चे की लैंग्वेज, लैंग्वेज, बच्चे का मोटर डेवलपमेंट, बच्चे की सोशलाइजेशन, बच्चे की इमोशन, वेरी गुड। तो इन सभी चीजों को डेवलप करना ये काम होना चाहिए एजुकेशन का। अब देख सकते हैं बेटा, ECCE यानी early childhood care and education is an emerging concept. ये नया नया कॉन्सेप्ट है दैट डील्स विद, जो डील किसके साथ कर रहा है, हॉलिस्टिक यानी ऑल राउंड डेवलपमेंट। और बच्चे में जिस किस्म की भी डेवलपमेंट हो, चाहे वो फिजिकल डेवलपमेंट हो, सोशल डेवलपमेंट हो, लैंग्वेज डेवलपमेंट हो, मोटर डेवलपमेंट हो, इमोशनल डेवलपमेंट हो, इनको सब मिलाने के बाद क्या कहते हैं, हाँ तो यही तो एजुकेशन है। तो अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन क्या कहता है सर? ये एक इमर्जिंग कॉन्सेप्ट है, ये किसके साथ डील करता है? Holistic development of a child. Holistic का मतलब क्या है? ऑल राउंड। इसका मतलब क्या है? इसका फिजिकल डेवलपमेंट भी, लैंग्वेज डेवलपमेंट भी, motor, social and emotional, each and everything. So this is actually the meaning of early childhood care and education. I hope बेटा आपको ये समझ आ गया होगा। तो इंशाल्लाह अगर मुझे टाइम मिला तो रोज मैं वीडियो अपलोड करूंगा, अगर रोज नहीं तो कम से कम कम से कम after three three days I will give you the lectures over what early childhood care and education. बेटा मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। If yes then please do subscribe to my channel, share my video and like my video. अगर समझ आया तो प्लीज बेटा कमेंट जरूर करना। Thank you, may Allah bless you and इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो इसका होगा तो that will be goals of ECCE और aims and need and importance. Thank you, may Allah bless you and keep always learning.